namaskaar dosto, aaj ham isro ke aadity ela1 mission kee baat karenge. क्या है आदित्य एल1 मिशन? एलवन बिंदु क्या है? मिशन की लागत कितनी है? मिशन का उद्देश्य क्या है? तो चलिए शुरू करते हैं। चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफल लैंडिंग के बाद इसरो के अगले मिशन की चर्चा शुरू हो गई। चांद पर फतह करने के तुरंत बाद इसरो ने अपने अगले मिशन की घोषणा कर दी है। अब इसरो सूरज पर रिसर्च करने के लिए अपने आदित्य एल1 मिशन को सूर्य की ओर रवाना करेगा। आदित्य एल1 सूर्य का अध्ययन करने वाला पहला अंतरिक्ष आधारित भारतीय मिशन होगा। आदित्य एल1 मिशन को सितंबर के पहले सप्ताह में लॉन्च किया जाएगा। यह मिशन करीब चार महीने में पंद्रह लाख किमी की दूरी तय करके सूर्य की कक्षा में पहुंचेगा। आदित्य एल1 को सूर्य पृथ्वी प्रणाली के लाग्रेंज बिंदु एल1 के चारों ओर एक प्रभामंडल कक्षा में रखा जाएगा। क्या है एलवन बिंदु? एलवन बिंदु पृथ्वी और सूर्य के बीच एक ऐसा बिंदु है जहां दोनों ग्रहों की ग्रेविटी बराबर होती है, अर्थात वहां यान पर ग्रेविटी बल खत्म हो जाती है। इस पॉइंट की दूरी पृथ्वी से करीब पंद्रह लाख यानी एक दशमलव पाँच मिलियन किमी है। एलवन बिंदु पर ही क्यों? पृथ्वी और सूर्य के बीच पांच लाग्रेंज बिंदु है, लेकिन एलवन बिंदु पर रखे गए उपग्रह को सूर्य को बिना किसी ग्रहण के लगातार देखने का लाभ है। यान इस एलवन कक्षा के आगे नहीं जा सकती है, क्योंकि अगर इसे पार किया तो देखते ही देखते सूरज इसे निगल जाएगा। आदित्य एल1 मिशन का उद्देश्य क्या है? इसरो ने वेबसाइट पर बताया है कि आदित्य एल1 में अलग-अलग कुल सात पेलोड होंगे जो सूरज से आने वाली किरणों की जांच करेंगे। इसमें हाई डेफिनेशन कैमरे भी लगे होंगे। चार पेलोड सूरज की रिमोट सेंसिंग करेंगे और बाकी तीन इन-सीटू ऑब्जर्वेशन के काम करेंगे। Aditya L1 सूट कोरोनल हीटिंग, कोरोनल मास इजेक्शन, प्री-फ्लेयर और उनकी विशेषताओं, अंतरिक्ष मौसम की गतिशीलता, कण और क्षेत्रों के प्रसार आदि की समस्या को समझने के लिए सबसे जरूरी जानकारी देगा। आदित्य एल1 मिशन की लागत कितनी है? आदित्य एल1 मिशन में लगभग तीन सौ पचास करोड़ की लागत आएगी।